नमस्कार भाई सभी को, मैं दया सर आपका स्वागत करता हूं DELHI POLICE के एपिसोड नंबर टेन में, ठीक है। तो देखो आज की क्लास हम बेसिकली एक ही क्वेश्चन करेंगे। ये ऐसा क्वेश्चन है जो मतलब कि एसएससी का टफेस्ट क्वेश्चनों में से आता है और इसको थोड़ा घुमा फिरा के दे रखा था DELHI POLICE में, ठीक है। तो आज ओनली इसी क्वेश्चन के ऊपर हम वीडियो बना रहे हैं बस, ठीक है, स्पेशली। तो आप क्वेश्चन पे आ जाओ और क्वेश्चन को एक बार पढ़ो, मैं सामने से हटता हूँ। देख कह रहा है कि ए और बी ने एक साथ क्रम से एक्स और वाई स्थान से एक दूसरे की ओर चलना शुरू किया। रास्ते में एक बिंदु एम पर मिलने के बाद ए और बी को क्रम से वाई और एक्स पर पहुंचने में क्रम से 3.2 आवर एंड 7.2 आवर लग, लगे, ठीक है। उनके द्वारा एम बिंदु तक पहुंचने में लगने वाले समय को बताओ। आवर में आपको समय बताना। देखो क्वेश्चन में आपको समझा देता हूँ। क्वेश्चन में क्या है कि एक दो पैलेस है, ठीक है, ये एक्स पैलेस है, ये वाई प्लेस है। ए कहाँ से चलेगा? एक्स से चलेगा। ए कहाँ से चलेगा? यहाँ से चलना शुरू करेगा, ठीक है। इनके बीच में मान लो डिस्टेंस है कुछ, ये कुछ डी डिस्टेंस पे मान लो एक्स और वाई प्लेस है, ठीक है। और बी बंदा है वो उसी टाइम पे, जिस टाइम पे ये चलता है उसी टाइम पे ये इधर इधर की तरफ चलेगा, ये इधर की तरफ चलेगा, ठीक है। ये चलते रहे चलते रहे चलते रहे चलते रहे चलते रहे, ये किसी इस पॉइंट पे मिल गए, मतलब कि इस, इस पॉइंट पे मिल गए। ये पॉइंट कौन सा है? एम पॉइंट है। एम पॉइंट पे मिलने के बाद, इस एम पॉइंट पे मिलने के बाद ए तो इधर आ गया ना, इस पॉइंट से ए जाएगा इधर और ये बी जाएगा इधर, इस पॉइंट से मिलने के बाद, ठीक है। इस पॉइंट पे दोनों की मीटिंग होगी। बी ने कहा मैं तो इधर जा रहा हूँ और ए ने कहा कि मैं वाई की तरफ जा रहा हूँ। तो ए है इस पॉइंट से इस पॉइंट तक जाने में कितना टाइम लेगा? 3.2 आवर। कितना समय लेगा भाई? 3.2 आवर। और बी भाई साहब है एम पॉइंट से एक्स तक जाने में, देखो एम पॉइंट से मिलने के बाद का समय दिया है, एम पॉइंट पे मिल गए उसके बाद का समय दिया है, तो इसका मतलब ये यहां से यहां तक जाने में कितना टाइम लेगा आपका? 7.2 आवर, ठीक है। अब एक बार क्वेश्चन से बाहर आ जाओ, मैं आपको एक कॉन्सेप्ट समझाता हूं जो कॉन्सेप्ट इसमें लगने वाला है। देखो इधर देखो इसको कि मान लो ए और एक्स और वाई, मान लो एक्स और वाई पहले से, उनके बीच में ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है, ये ये दूरी है, ठीक है। ए और बी को ये दूरी तय करनी है, ठीक है। जैसे कि आप ये, ये मान लो कि यार हस्बैंड और वाइफ है, ठीक है। ये हस्बैंड का घर है, ये वाइफ अपने घर में थी, तो हस्बैंड लेने जाएगा वाइफ को, तो कंडीशन रख दी कि यार आधे रास्ते में तू आ जा, आधे रास्ते में आ जाऊँगा, पूरा रास्ता कवर हो जाए। कैसे कि इतना रास्ता मान लो हस्बैंड ने तय कर लिया, इतना रास्ता वाइफ ने तय कर लिया, तो पूरा रास्ता तय हो गया। देखो एक पार्ट वाइफ ने तय किया है और दूसरा पार्ट हस्बैंड ने कवर किया है, ठीक है, और दोनों एक समय पे निकले थे। तो ये यहाँ से यहाँ तक का पार्ट वाइफ और यहाँ से यहाँ तक का पार्ट हस्बैंड, तो दोनों ने मिलके क्या कर लिया, दोनों ने मिलके एक्स वाई की पूरी डिस्टेंस कवर कर ली, first part plus second part. First part और सेकंड पार्ट को मैं ऐड करूँगा तो भाई क्या मिलेगा, एक्स वाई के बीच में जो डिस्टेंस है वो मेरे को मिल जाएगी, ठीक है। तो मान लो दोनों यहाँ पे मिलेंगे और एक ही समय पे निकलते हैं ना, तो मान लो इसकी वेलोसिटी we है और इसकी वेलोसिटी एस है, तो जब एक दूसरे की तरफ ऐसे अपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं तो आपने एक साइंस में पढ़ा हुआ रिलेटिव वेलोसिटी, जब अपोजिट डायरेक्शन में चलते तो रिलेटिव वेलोसिटी आपकी ऐड हो जाती है, तो मतलब दोनों की वेलोसिटी ऐड हो जाएगी। तो क्वेश्चन ये हुआ कि भाई ये डिस्टेंस कितने की स्पीड से हो गया चेंज, ये डिस्टेंस आपका पूरे के पूरा एक्स वाई डिस्टेंस है जो एक पार्ट ये एक पार्ट ये, तो ये पूरा हो गया X Y distance V plus S की स्पीड से उसको कंप्लीट किया गया है, ठीक है। ये कंसेप्ट लगने वाला है। तो देखो क्वेश्चन में तो आपको टाइम गिवन है कि ये कोई यहाँ से यहाँ तक जाने में 3.2 आवर लगेगा और बी को यहाँ से यहाँ तक आने में 7.2 आवर लगेगा। तो एक फॉर्मूला होता है कि velocity of A upon velocity of B, ठीक है। ये क्या होता है, स्क्वायर रूट ऑफ, ये वी ऊपर है तो इसका टाइम नीचे आएगा, <coughs> 3.2 नीचे आएगा, ये वी बी नीचे तो बी का टाइम ऊपर चला जाएगा, ठीक है। देखिए पॉइंट तो गुमराह करने के लिए आपको दिया था, कंफ्यूज करने के लिए, पॉइंट तो कैंसिल आउट हो जाएगा, आ, 8 से कट जाएगा ये, 4 पे और 9 पे, तो 9 का स्क्वायर होता है 3 और इसका 4, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर ए की वेलोसिटी कितनी है, ए की वेलोसिटी है 3 किलोमीटर पर आवर, तो बी की वेलोसिटी कितनी होगी, बी की वेलोसिटी सॉरी 2 आएगा, 4 का स्क्वायर रूट, we भी आया मेरा कितना, 2 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, किलोमीटर पर आवर। 2 थोड़ा बड़ा बना देता हूँ, ठीक है। यहाँ तक एक बार आप देख लो कि क्या समझाया मैंने, फिर आगे चलते हैं। तो अब आगे आता है, देखो क्वेश्चन में ये कह रहा है कि उनके द्वारा एम बिंदु तक पहुँचने में लगे समय, लगने वाले समय को आपको बताना। मतलब कि देखो ए यहाँ से गया एम पे पहुँचा, बी यहाँ से गया एम पे पहुँचा, ठीक है। तो ए और बी किस समय कितने टाइम में, एक घंटे में, दो घंटे में, तीन घंटे में, जिस टाइम मान लो चले, मान लो सुबह चार बजे चले थे, ये भी चार बजे उठा और निकला घर से, ये भी चार बजे उठा और निकला घर से, ठीक है? तो कितने समय में, जितने समय ए चलेगा उतने ही टाइम बी चलेगा, ठीक है? क्योंकि देखो मान लो कि ये दस बजे मिल गए, सुबह चार बजे निकले, दस बजे मिल गए, ठीक है? तो कितने घंटे हो गए? छः घंटे। छः घंटे बी चला और छः घंटे ये चला, ठीक है? तो देखो वो टाइम पूछा आपसे, क्वेश्चन में आपको ये बता रहा हूँ, क्वेश्चन में पूछा क्या है। तो देखो टाइम कैसे आएगा, अगर आप ये बता दो कि यार ए और बी की आपके पास वेलोसिटी है, ए और बी एक दूसरे के अपोजिट में चले तो ए और बी एक दूसरे की तरफ नेट रिलेटिव वेलोसिटी कितना हो गया, टू प्लस थ्री फाइव की स्पीड से एक दूसरे की तरफ बढ़ रहे, पहली बात। दूसरी बात, ए इतनी डिस्टेंस कवर कर रहा है, सॉरी ए इस डिस्टेंस को कवर कर रहा है और बी इस डिस्टेंस को कवर कर रहा है, इन दोनों डिस्टेंस को अगर मैं निकाल के ऐड कर दूं टोटल डिस्टेंस आ जाएगा, ठीक है। टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल स्पीड, रिलेटिव स्पीड अगर मैं करूंगा तो मेरे पास टोटल टाइम आ जाएगा, क्योंकि उसने मेरे का टोटल पूछा है, तो टोटल डिस्टेंस ये वाली एक्स एम कैसे निकलेगी, देखो इस एक्स एम को बी भाई साहब दो किलोमीटर पर आवर के हिसाब से कितने घंटे में कवर कर रहा है, इतने में, तो डिस्टेंस क्या होता है, V into और सॉरी वेलोसिटी इंटू टाइम, तो ये हो जाएगा सेवन पॉइंट टू इंटू में टू, ठीक है। ऐसे ही ए भाई साहब क्या कर रहा है, तीन किलोमीटर पर आवर की स्पीड से थ्री पॉइंट टू our चलते हुए इसको कवर कर रहा है, तो ये डिस्टेंस कितनी होगी, ये डी वन ये डी टू, ये होगी आपकी three point two into three, ठीक है। टोटल डिस्टेंस कितनी आई, टोटल डिस्टेंस आई आपकी seven point two into two और ये थ्री पॉइंट टू इंटू थ्री, और टोटल स्पीड कितनी है, देखो ए की स्पीड इधर कितनी है तीन, मतलब ए तीन की स्पीड से चल रहा है, बी दो की स्पीड से चल रहा है, रिलेटिव स्पीड कितनी होगी फाइव होगी, ठीक है। तो टोटल टाइम कितना लगेगा दोनों के एम तक पहुंचने में, ये टाइम लगने वाला है। अब इसको फटाफट से आप कैलकुलेट करो फटाफट से, ठीक है। एक बार इनको मल्टीप्लाई करो, ऐड करो, फिर आपके पास देखते क्या आता है। देखो करते कैलकुलेशन, इसकी करो दो दूनी चार पॉइंट दो सात चौदह, तीन दूनी छः पॉइंट तीन तीन नौ, ठीक है। इनको ऐड करने के बाद पॉइंट चार इधर मतलब कि दस चौदह चौबीस बटे पाँच, तो ये क्या कितना आ गया भाई, चौबीस बटे पाँच आपका आ गया, ठीक है। अब इसको काट दो, पाँच चौक बीस, पाँच आठ चालीस, तो ए को और बी को एम तक पहुंचने में फोर पॉइंट एट आवर्स लगे थे, ठीक है। ये आपका आंसर आ गया। देखो कितना बड़ा क्वेश्चन था, बस एक कॉन्सेप्ट था, वो कॉन्सेप्ट मैंने लगाया और मेरा विद इन सेकंड आंसर आ जाए। ये तो मैं इतना टाइम इसलिए ले रहा हूँ आपको समझाना है, ठीक है, वरना मेरे को करना ही क्या था, फटाफट से इनका रेशियो लेता, डिस्टेंस वो वेलोसिटी आई, वेलोसिटी आते के साथ इनकी डिस्टेंस आ गई, डिस्टेंस आते के साथ फाइव से डिवाइड कर दिया, आंसर आ गया विद इन सेकंड, ठीक है। तो भाई अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि मेरी जो डेली वीडियो डलती है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है। और मेरे चैनल पर मैंने अभी बोर्ड की सीरीज और शुरू करती हूँ, जो एग्जाम में मतलब कि most important exam oriented question होते हैं वो मैं अभी कंटिन्यूसली अपने चैनल पे डालूंगा, ठीक है। आज से शुरू कर रहा हूँ, इसके बाद मेरा एक वीडियो आएगा उसको देख लेना, टेंथ क्लास का डलेगा आज, ठीक है। Thank you for watching.